एपिसोड वन सेवेंटी फोर वू आयू विधी के आसू पूरी तरह से सूख चुके थे उसके दिमाग से अतीब की यादे भी धूएं की तरह गायब हो गए थी विधुशी उसके असिस्टेंट विणी ने उसे केरफुली इंटरप्ट करते हुए पूछा की वज़े से खराब हो गया था जो कि काटिस के लिए ठीक नहीं था वो हां कहने के लिए अपना सर हिलाती उससे पहले एक जबर्दस धमाकी की आवाज के साथ मेकप रूम का दर्वाजा खुल गया सब लोग दर्वाजी की तरफ देखने लगे उस समय विधी को ऐसा लगा जैसे की उसका गला सूप किया है और उसके गले से आवाज ही निकल रही थी अगर इस जिंदकी में कोई भी ऐसा इंसान हो सकता था जिसे वो फिर से कभी न देखना चाहती हो तो यह वो ही होगा लेकिन इसके बावजूद भी अगर कोई ऐसा इंसान हो सकता था जो उसकी रातों की नेंडे हराम कर सकता था और जिससे वो अपने दिल की गहराईयों से प्यार और नफ्रत कर सकती है तो यह भी वो ही होगा सिर्फ और सिर्फ वो आरफ कपूर वही तो उसका भगवान उसका शैतान और उसका सब कुछ था दर्वाजे पर की लंबी पर्षाई को देखकर विधी का शरीर एक्तम स्या कर गया और उसे लगा जैसे की वो ठीसे साथ से में ले पा रही है उसमें खलके भूरे रंगा गोल करे वाला पूराना स्वेटर पहना हुआ था जुसके लिए काफी जाना पहचाना था सब कॉंशेसली उसे स्वेटर के निचले किनारे पर अपनी नजरे कड़ा दी और जैसा कि उसे उमीद थी उसे वहाँ पर एक हलका सा दाग दिखाई दिया ये वही दाग था जो अतीत में उसके स्वेटर पर विधी के हाथों से गुंच छलब जाने के वज़ा से बन गया था उसे अपने दिल में जक्रन सी मैसूस हुई और उसके सीने में तेज दंद होने लगा अरव ने अभी भी वही स्वेटर क्यों पहना हुआ है वो जानती थी कि तुछले सोला सालों में जब वो लोग साथ हुआ करते थे तब वो कितना चूजी था आम तरप ऐसी कोई भी चीज जो थोड़ा बहुत भी डामेज हो जाती थी वो तुरन फेक दिया करता था बस इतने सालों के दोरान सिर्फ यही एक पुराना स्वेटर था जो बच किया था तब विधी नहीं जोर देकर कहा था कि वो स्वेटर को अपने पास रखे क्योंकि उसे उसकी सौफनेस बहुत पसंद थी वो जब भी स्वेटर को पहनता था विधी उसके गले से लिपट जाय करती थी और उसका दिल नहीं करता था कि वो से छोड़े लेकिना जो विधी दोड़कर उसके गले से लिपट जाय करती थी वो जा चुकी थी लेकिन धिल भी उसे वही स्वेटर क्यों पहना हुआ था इससे ज्यादा कई और क्या हो सकता था आरफ पबलिक एरियास में इस तरह की कप्रे पहन कर कभी भी नहीं जाता था जब भी वो अपने घर से बाहा निकलता था तब वो हमेशा एक फॉर्मल सूट में होता था जिसमें उसका रियल शाम दिखाई देता था लेकिन आरफ इस समय काफी दिखरा हुआ लग रहा था कैसा हो सकता है कि आरफ क्या तुम घर से बहुत जल्दी में निकले थे लेकिन किसके लिए उसमें खाली खाली आखों से उसकी तरफ देखा तब ये उसमें मुक्ती के आश्यर में डुबी हुई आवाज सुनी आरफ भाई आप यहां क्यों आए हैं क्या आप मुझे लेने आए थे वाउ दाट्स ग्रेट शोग खतम होने के बाद मैं आपको फॉलो करूंगी जब वो बोल रही थी तब वो उसकी तरफ बढ़ रहा था हैरामी की बात है कि आरफ ने उसकी तरफ भी देखा था फिर उसकी तीखी नजरे पूरी कमरे में घुमने के बाद आखे में जाकर विधी पर जम गई विधी का दिल एक दम सहम गया उसने तरफ वहां से भाव जाना चाहा लेकिन उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो उस जग़ पर जम गई है और जरा भी हेल रोल नहीं सकती थी वो आरफ को तब तक देखती रही जब तक वो पूरे कमरे में लंबे लंबे कदम लेकर टेहलता रहा फिर अचानक वो ठीक उसके सामने खड़ा हो गया उसने सीधे सीधे उससे पूछा कौन हो तुम उसकी नजरे और टोन दोनों ही काफी ख़दरनाग लग रहे थे लिधी उसे इस तरह से देखकर शौक में आ गई उसका गला सूख रह था और उसका दिमाग भी फूरी तरह से सुन पड़ गया था उसने सक्ती के साथ पूछा बोलो, who are you? Say it आरफ ने उसकी कलाई को कसकर पकड़ लिया था ऐसा लग रहा था जिसे उसकी हड़ियों का चूर्मा बन जाये था तेज दर्ज के और जैसे विधी अपने ख्यालों से बाहर आई और उसने अपनी कलाई को आरफ की पकड़ से चुड़ाने के लिए स्ट्रबल किया आरफ मुझे छोड़ दो, जाने दो मुझे आरफ ने उसकी बात को इंडोर कर दिया और उसकी पकड़ और भी जाटा टाइट हो गई उसकी आखों में जैसे खूल उतराय था वो एक जानवर की तरह दिख रहा था जैसे कि वो अभी उसे फार कर खा जाएगा वो चीख पड़ा बोलो, कौन हो तुम? Who are you? तेरा मुझसे है पहले का नाता कोई का तुम्हारा वर्जन उससे काफी मिलता जूलता कैसे हो सकता है इस गाने के सेकेंड हाथ को तुम कैसे जानती हो तुम्हें ये कैसे पता चला कि इसे कैसे गाना है दर्प के मारे विधी पसीने पसीने हो गई थी उपर सी आरफ की बाते सुनकर उसे ऐसा लगा जैसे उस पर बिज़ी गिर गई हो तेरा मुझसे है पहले का नाता कोई का सेकेंड हाफ ओ, तो कैसे बूल सकती थी अपनी पिछली जिन्दगी के आखरी म्यूजिक कॉंसर्ट में अपने मुडर के पहले उसने तो तेरा मुझसे है पहले का नाता कोई का सिर्फ आधा ही साही गाया था उस गाने का सेकेंड हाफ तो हमेशा से सिर्फ एक मिस्ट्री ही था लेकिन आज जब वो सरगर म्यूजिक फेस्टिबल में गाना गा रही थी तब अपने इमोशन्स में बहकर और अतीब की यादों में खोकर उसने अंजानी में इस गाने का सेकेंड पार्ट भी गा दिया था पाप ये उससे क्या हो गया था उससे लगा जैसे कि उसका शरीर ठंडा पड़ गया है और उसके नसों में खोन जम गया है आरफ ने उसे मेक अप काउंटर पर ले जाकर काफी प्रेशर डाल कर पूछताच की तेल मी राइट नाओ वू दा हैल आ यू उसके इतना करीब होने से विधी के दिमाग में अतीब किया दे एक तन से उसके सामने आ गई थी और वो घवराहत में उससे छूटने के लिए स्ट्रवल करने लगी आरफ मुझे जाने दो मुझे जाने दो प्लीज मैं कोई भी नहीं हूँ मुझे जाने दो छोड़ो मुझे अरफ को वापस खीचने के लिए उतकर शागे बढ़ा सर्व काम डाउन ये वेवे डांस की तरफ से मिस्विदूशी शर्मा है ये वो इनसान ने ये जिसे आप धून रहे है आरफ उसकी बात से जरा भी कन्वेंस नहीं हुआ और ऐसा लग रहा था जैसे कि वो उसे जिन्दा ही निकलने के लिए तयार है उसने चिला कर पूछा बोलो तुम इस गाने के सेटेंट पार्ट के बारे में कैसे जानती हो उतकर्ष ने कहा वो मैं था हाँ इट वुज मी मैंने ही उसे म्यूजिक और लिरिक्स दिये थे उतकर्ष ने आरफ को वापस खीचने के लिए पनी सारी टाकत लगा दी थी असलियत ये थी कि उतकर्ष भी एकदम हैरान हो गया था उसने उसे लिरिक्स नहीं दिये थे और वैसे भी उसके और आरफ के अलावा कोई भी ऐसा नहीं था जो उस गाने के सेकंड हाफ के बारे में जानता हो किकि वो टॉप सीटरिट था लेकिन इस लड़की ने जो की सूपर नैच्रली विधी की तरह थी उस गाने के सेकंड पार्ट को गाय था इसका क्या मतलब था उसके सामने जवाब एकदम साफ था लेकिन सचाई जानने के लिए ज्यादा फोकस करने के बजाए उतकर्ष को ये इंशूर करने में ज्यादा इंट्रेस्ट था कि इस बार वो उसे प्रोटेक्ट कर सके उसने कहा ये म्यूजिक और लिरिक्स मैंने ही उसे दे थे उसने इसे उसके अकॉर्णिंग ही गाया है इससे ये बात पूरी तरह से साफ हो जाती कि वो इस गाने के सेकिंड पार्ट को कैसे जानती है उतकर्ष ने आरफ के उपर चिलाते हुए कहा फिर भी आरफ ने उसकी कोई बात नहीं सुनी और अपने पागलपन में फिदी को प्रेशुराइज करता रहा वो दा हेल आर यू आरफ की पकर से उसे बहुत जादा दर्थ हो रहा था जब उसके बरदाश से बाहर हो गया था अब तो उसे ऐसा लगने लगा था जैसे उसकी कलाई ही तूट जाएगी वो बहुत दुखी होकर चीख पड़ी आपको इस बार की इतनी फिक्र क्यों है कि मैं कौन हूँ आरफ अफिर आप मेरे क्या लिखते हैं हर कोई जानता है कि तेरा मुझसे ये पहले का नाता कोई कैसे गाए जाता है जो म्यूजिक और लिरिक्स मुझे दिया गया था मैंने तो बस उसी के अकॉर्डिंग गामे गाय था तुम जूट बोल रही हो आरफ अभी भी गुसे में था और अचानक से उसने अपने दूसरे हाथ से उसके चेहरे के निचले हिस्से को पकड़ कर उसका चेहरा उपर उठा दिया जिससे वो उसकी तरफ देखने के लिए मजबूर हो गई तुम बिलकुल जूट बोल रही हो इज इस नोट पॉसिबल ये तो होई नहीं सकता है कि उतकर्ष ने तुमें म्यूजिक और लेरिक्स दिये हो पॉसिबल ही नहीं है इस गारे का सेकंड पार्ट तुम कैसे जान सकती हो जब कि वो तो अब तक रिलीज ही नहीं हुआ है बताओ मुझे ये कैसे पॉसिबल है कि तुम इसे अपने आप पूरा का पूरा गा सकती हो बोलो हो इन वाइड आ रही हो शायदिक उमीद या फिर वो तकलीफ थी कि जो उसे इतने लंबे समय तक मिस करने के वज़े से प्यदा हुई थी आरभ ने ये मानने से साफ मना कर दिया कि उसे म्यूजिक और लिरिक्स उतकर्ष ने दिये थे वो अच्छी तरह जानता था कि यह सब करना साइस किया वज़ी को लगजा था जिसे आरभ की आवाज हलके हलके से कांप रही थी उसने अपने आखें बंद कर ली और सोच लिया कि वो अपने एमोशन्स का एक परसिन भी एक्सपोस नहीं होने देगी उतकर्ष के आवाज में उसकी चिंता साइस छलक रहे थी उसने कहा सर प्लीज पहने उसे जाने बीजे आप शान्त हो जाएए वो बहुत हेल्पलेस लग रहा था आरभ अभी भी उसे छोड़ने को तयार नहीं था विदी का पूरा शरीर एक दम से काप उठा किसी भी हाल में वो अपनी रेल पहचान का पता भी चलने देला जाती थी वो ऐसा बिल्कुल नहीं होने दे सकती थी आरभ का पॉसरसब नेचर बहुत स्टॉंग था और विदी तो सोच भी नहीं सकती थी कि अगर वो उसे अपने साथ वापस ले जाता है तो उसका नतीजा क्या होगा विदी दे खुद को शांट करने के लिए मजबूर किया उसने बहुत मुश्कल से एमज उटाई और कहा आप उसकी चेन अबे भी आरभ की पकड में ही थी और इतना बोलना भी उसके लिए चैलन्ज से कम नहीं था पहले आप मुझे जाने दो फिर मैं आपको बताऊंगी आप मैंने कैसे मुझे पता यह गाना उसकी लिरिक्स जब वो बोल रही थी तो उससे लगा कि आरभ की पकड धीली हो गई है उसके पास सोचने का समय नहीं था जिरी ने पूरी टाकत लगा कर आरभ को एक तरफ ठकेल दिया और थोड़ा जुटकर घुटने के बल चलते हुए किसी तरह कमने से बाहर भाग गई वही रुख जाओ आरभ गुस्ते में चिलाया वो रुखने की इमत कैसे कर सकती थी बिना सोचे समझे घूमते हुए टेबल और कुर्सियों से टकराते हुए वो सीधे एंट्रिंस की तरफ भागने लगी वो आरभ को अपना पीछा करते हुए साफ सून सकती थी उसके पैरों के आवाज काफी जोर से आ रही थी वो काफी तेज दौड रहा था और उसके करीब और करीब आता जा रहा था मिधी जितना तेज बाग सकती थी भाग रही थी और तभी उससे अपने सामने एक लिफ्ट देखी अगर वो आरभ के हाथों पकड़े जाने से पहले लिफ्ट से फर्स फ्रोर तक जा सकती तो उसे प्रिटेक्ट करने के लिए मोहित पेंजिन बॉली गार्ट को भेजा था वो फर्स फ्रोर पर ही थे वहाँ पहुचने के बाद वो सेफ रहेगी बदकिस्मती से ये सब ऐसे नहीं हुआ जैसे उसमें सोचा था जैसे वो लिफ्ट के अंदर पहुची और क्लोस बटन दबाया लिफ्ट के दर्वाजे की बीच की दरार पर एक लंबी परशाई पड़ी लिफ्ट का दर्वाजा क्लोजिंग ट्यून के आवाज के साथ बंध हो गया जैसे विदी ने अपने सामने खड़े हुए आदमी को देखा तो उसे ऐसा लगा जैसे उसके चेहरे का सारा खून सूक्या है वो तब तक पीछे खिसकती रही जब तक वो लिफ्ट की ठंडी और मेटल की दिवारों से टक्रा नहीं गए उसके बाद वो वहीं चिपकर खड़ी हो गए